हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back my YouTube channel law with Ronit. दोस्तों एक नए वीडियो के साथ आ रहे हैं जो कि ALLAHABAD HIGH COURT से दोस्तों ये रिलेटेड वीडियो है और इसमें हम बात करेंगे मुख्य न्यायाधीश आज लेंगे शपथ, मीन्स कि जो न्यू चीफ जस्टिस बनाए जा रहे हैं ALLAHABAD HIGH COURT के, आज उन्हीं के बारे में बात करेंगे। आज हमारे ALLAHABAD HIGH COURT को एक नए चीफ जस्टिस मिल गए। अब देखिए नए चीफ जस्टिस कौन है और इनका कार्यकाल क्या रहेगा, ये कहाँ से इन्होंने अपनी पढ़ाई लिखाई की है, ये कहाँ कहाँ किस किस हाई कोर्ट में इन्होंने प्रैक्टिस किया है या फिर किस किस हाई कोर्ट में ये जस्टिस के रूप में काम किए हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये देख लीजिए आपके नए चीफ जस्टिस है उत्तर प्रदेश, मीन्स की ALLAHABAD HIGH COURT के नए चीफ जस्टिस साहब का ये फोटो है, आप लोग इनको देख सकते हैं। अब इनके बारे में हम बात करने जा रहे हैं कि ये जो न्यायमूर्ति साहब है ये कहाँ से पढ़े लिखे हैं, कहाँ पे इनका शपथ ग्रहण हो रहा है। तो देखिए पहले हम बात करते हैं मुख्य न्यायाधीश आज लेंगे शपथ। सबसे पहला हमारा जो हेडिंग होगा वो आज का मुख्य न्यायाधीश आज लेंगे शपथ। ठीक, ये हमको कहाँ से न्यूज़ मिला है? तो साथियों ये जो न्यूज़ हमको मिला है ये विधि संवाददाता प्रयागराज के द्वारा हमको ये न्यूज़ मिला है। देखिए इस न्यूज़ में क्या बताया जा रहा है, कहा जा रहा है ALLAHABAD HIGH COURT के मुख्य न्यायाधीश के रूप में वरिष्ठ न्यायमूर्ति प्रीतिंकर दिवाकर रविवार को शपथ लेंगे। मीन्स कि आज के दिन, आज संडे होने के बावजूद भी आज जस्टिस जो प्रीतिंकर दिवाकर जी जो हैं ये आज क्या बनेंगे, आज ALLAHABAD HIGH COURT के नए चीफ जस्टिस बनेंगे। राज्यपाल आनंदीबेन उन्हें शपथ दिलाएंगे। तो साथियों आप यहां से देख सकते हैं कि इनको शपथ दिलाने का कार्य कौन कर रहा है, तो इनको शपथ दिलाने का कार्य कौन कर रहा है, तो उत्तर प्रदेश की राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल जी के द्वारा किया जा रहा है। अब आगे देखिए इनके कार्यकाल के बारे में। न्यायमूर्ति प्रीतंकर दिवाकर ने रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय जबलपुर से, जो जबलपुर है, जबलपुर से विधि की पढ़ाई करने के बाद छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट में प्रैक्टिस शुरू की थी। सोचिए इन्होंने प्रैक्टिस ही शुरू की शुरू किया था। कहाँ पे प्रैक्टिस शुरू किया था? तो इन्होंने छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट में प्रैक्टिस शुरू किया था। वह दो हज़ार पाँच में बतौर वरिष्ठ अधिवक्ता नामित हुए थे। मीन्स कि इनको सीनियर एडवोकेट बनाया गया था। कब बनाया गया था? तो साथियों दो हज़ार पाँच में इनको सीनियर एडवोकेट बनाया गया था। इसके बाद दो हज़ार नौ में छत्तीसगढ़, अब देखिए दो हज़ार नौ में छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट में जज बन गए। फिर दो हज़ार नौ में इनको छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट में ही जज बना दिया गया। वर्ष दो हज़ार अठारह में इनका स्थानांतरण इलाहाबाद हाईकोर्ट में हो गया। जब ये जस्टिस बन गए तो इनका ट्रांसफर भी हो गया। अब ट्रांसफर कहाँ पे हो गया? तो इलाहाबाद हाईकोर्ट में इनका ट्रांसफर कर दिया गया। कुछ समय पहले इलाहाबाद हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश रहे न्यायमूर्ति राजेश बिंद को सुप्रीम कोर्ट का जज बना देने के बाद यहीं पर इनके कार्यवाहक मुख्य न्यायमूर्ति नियुक्त कर दिया गया था। तो आप सभी लोगों को यह पता होगा कि जो हमारे चीफ जस्टिस थे, जो इलाहाबाद हाईकोर्ट के जो पहले चीफ जस्टिस थे, मीन्स की पुराने इनसे चीफ जस्टिस थे राजेश बिंदल साहब, न्यायमूर्ति राजेश बिंदल साहब को सुप्रीम कोर्ट में अब न्यायाधीश बना दिया गया। तो भाई हमारा हाईकोर्ट का जो चीफ जस्टिस था उसका जगह खाली हो गया, तो वरिष्ठता के आधार पर यहाँ पे बनाया जाता है। तो वरिष्ठता के आधार पर इनको क्या बना दिया गया, इनको कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश बना दिया गया। ठीक, किसको बना दिया गया कार्यवाहक कार्यवाहक न्यायमूर्ति। तो प्रीतिंकर दिवाकर साहब को इनको कार्यवाहक न्यायमूर्ति यहाँ पे बना दिया गया। अब देखिए सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट की कोलेजियम की स्वीकृति के बाद राष्ट्रपति ने उन्हें यह मुख्य न्यायाधीश नियुक्त कर दिया। अब यहीं पे प्रीतिंकर दिवाकर साहब को यहाँ पर क्या बना दिया गया, यहीं पे मुख्य न्यायाधीश बना दिया गया। तो ये साथियों ये अपडेट था, ये वीडियो आप लोगों के लिए जरूरी था क्योंकि आप लोग लॉ फैटर्निटी से बिलोंग करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि इलाहाबाद हाई कोर्ट में इस समय चीफ जस्टिस कौन है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का तो आपको पता ही होना चाहिए। ये करंट अफेयर्स के भी माध्यम से आपके काम आ सकता है और आपको ये लीगल जानकारी आपके पास होनी ही चाहिए। दोस्तों इसी के रिगार्डिंग मैं ये वीडियो लेकर के आया था। इस वीडियो में बस हम इतना ही बात करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो को वॉच करने के लिए। Thank you.